इस तरीके का एच डी आर इफ़ेक्ट अपनी वीडियो में लगाना चाहते हैं तो इस वीडियो को बिना स्किप करे लास्ट तक ध्यान से देखते रहिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में इस Alight Motion ऐप को ओपन कर लेना है। ऐप ओपन हो जाने के बाद आपको इस प्लस वाले आइकन पर क्लिक कर देना है। Then यहाँ से वीडियो की साइज़ को सिलेक्ट कर लेने के बाद इस क्रिएट प्रोजेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्रिएट प्रोजेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, कुछ इस तरह का इंटरफेस शो होने लगेगा। आपको इस प्लस वाले आइकन पर क्लिक करके यहाँ से इस मीडिया वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ से हमें अपनी वीडियो को सिलेक्ट कर लेना है जिस पे हमें इफ़ेक्ट लगाना है। तो मैं यहाँ से अपनी वीडियो को सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो दोस्तों अभी आप लोग देख सकते हैं हमारी वीडियो पे जो है कोई भी इफ़ेक्ट नहीं लगा है। तो चलिए वीडियो पे इफ़ेक्ट लगाना शुरू करते हैं। तो उसके लिए आपको वीडियो की लेयर पर क्लिक कर देना है। Then यहाँ से इस इफ़ेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इफ़ेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद इस ऐड इफ़ेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। Then यहाँ से इस सर्च बार वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ आपको टाइप करना है सी एच। जैसे ही आप सी एच सर्च करेंगे, यहाँ पर चैनल रिमैप आर जी बी का ऑप्शन आ जाएगा। आपको इस पर क्लिक कर देना है और इस स्टैंडर्ड सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप स्टैंडर्ड सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, कुछ इस तरह का इंटरफेस शो होने लगेगा। आपको इस बी वाली लाइन से जी को सिलेक्ट कर लेना है। Then यहाँ इस एरो वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। फिर आपको इस ऐड इफेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पर सर्च करना है एस ए। जैसे ही आप एस ए सर्च करेंगे, यहाँ पहले नंबर पर आ जाएगा सैचुरेशन एंड वाइब्रेंस। आपको इस पर क्लिक कर देना है। Then यहाँ से इस स्टैंडर्ड सेटिंग पे क्लिक कर देना है। अब हमें सैचुरेशन एंड वाइब्रेंस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके सैचुरेशन के स्ट्रेंथ को प्लस ट्वेंटी परसेंट कर लेना है और वाइब्रेंस को वन पॉइंट फिफ्टी कर लेना है। इतना कर लेने के बाद इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपको इस प्लस वाले आइकन पर क्लिक कर देना है। Then यहाँ से इस शेप वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद इस कलर एंड फील वाले ऑप्शन पर क्लिक करके इस पिंक कलर को सिलेक्ट कर लेना है। कलर को सिलेक्ट कर लेने के बाद इस बैक वाले ऑप्शन पर क्लिक करके इस शेप को पूरे स्क्रीन पर अप्लाई कर देना है। पूरे स्क्रीन पर अप्लाई करने के बाद इस ब्लेंडिंग एंड ऑपेसिटी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। Then यहाँ से इस डिफरेंस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप डिफरेंस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ सब्सट्रैक्ट का ऑप्शन आ जाएगा। आपको इस पर क्लिक कर देना है। इतना कर लेने के बाद आपको फिर से इस बैक वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब हमें इस लेयर पर इफेक्ट लगाना है, तो उसके लिए इस इफेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके इस साइड इफेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है।
देन यहाँ इस सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ हमें सर्च करना है सी ओ। जैसे ही आप सी ओ सर्च करेंगे यहाँ दूसरे नंबर पर आ जाएगा कॉपी बैकग्राउंड, आपको इस पर क्लिक कर देना है। देन यहाँ से इस स्टैंडर्ड सेटिंग पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। फिर से हमें एक इफ़ेक्ट को ऐड करना है, तो उसके लिए इस ऐड इफ़ेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके फिर से इस सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ हमें सर्च करना है जी ए। जैसे ही आप जी ए सर्च करेंगे पहले नंबर पर आ जाएगा गॉसियन ब्लर, आपको इस पर क्लिक कर देना है। देन इसे भी स्टैंडर्ड सेटिंग पे क्लिक कर देना है। अब हमें एक और इफ़ेक्ट ऐड कर लेना है, उसके लिए इस ऐड इफ़ेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके इस सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। देन यहाँ हमें सर्च करना है ई एक्स। जैसे ही आप ई एक्स सर्च करेंगे पहले नंबर पर आ जाएगा एक्सपोजर एंड गामा, आपको इस पर क्लिक करके इस स्टैंडर्ड सेटिंग पर क्लिक कर देना है। देन अब हमें गॉसियन ब्लर पर क्लिक करना है। अब हमें इसकी स्ट्रेंथ को 0.500 कर लेना है। इतना कर लेने के बाद इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। फिर से हमें इस एक्सपोजर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और एक्सपोजर को माइनस ज़ीरो पॉइंट थर्टी कर लेना है और गामा को ज़ीरो पॉइंट नाइन हंड्रेड कर लेना है और इस ऑफसेट को माइनस ज़ीरो पॉइंट टेन कर लेना है। इतना कर लेने के बाद इस बैक वाले ऑप्शन पर क्लिक करके स्क्रीन पे क्लिक कर देना है। देन हमें इस प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है। प्लस वाले आइकन पर क्लिक करने के बाद इस शेप वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। देन यहाँ से इस कलर एंड फिल वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ से वाइट कलर को सिलेक्ट कर लेना है। इतना कर लेने के बाद बैक आ जाना है। बैक आने के बाद इस शेप को पूरे स्क्रीन पर अप्लाई कर देना है। देन उसके बाद इस ब्लेंडिंग एंड ऑपेसिटी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। ब्लेंडिंग एंड ऑपेसिटी वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद इस कॉन्ट्रास्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। देन यहाँ पहले नंबर पर है ओवरले, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ से हमें बैक आ जाना है। बैक आने के बाद हमें स्क्रीन पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों अभी आप लोग देख सकते हैं हमारे वीडियो पे जो है इफ़ेक्ट लग चुका है पूरी तरीके से। अब हमें इस इफ़ेक्ट को पूरे वीडियो पे लगा देना है, तो उसके लिए यहाँ पर लॉन्ग प्रेस करके इन दोनों लेयर को सिलेक्ट कर लेना है। दोनों लेयर को सिलेक्ट कर लेने के बाद वीडियो के लास्ट में चले आना है। वीडियो के लास्ट में आने के बाद इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। देन आपको फिर से स्क्रीन पर टैप कर देना है। तो अभी आप लोग देख सकते हैं हमारे पूरी वीडियो पे जो है इफ़ेक्ट लग चुका है। अब हमें इस वीडियो को एक्सपोर्ट कर लेना है। उसके लिए इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। देन यहाँ से इस एक्सपोर्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो अभी आप लोग देख सकते हैं हमारी वीडियो जो है एक्सपोर्ट होना शुरू हो गई है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।